Hello everyone, this is Saurabh from Vidyamandir Classes. In today's video, we will be decoding BitSat. आज के इस वीडियो में हम लोग BitSat के बारे में बात करेंगे. इससे पहले कि हम लोग BitSat के बारे में बात करने शुरू करें. अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा विद्यamandir YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए. और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिये, जिससे की आपके लिए नोटिफिकेशन आते रहें. चलिए बात करते हैं, बिटसेट की बारे में छोटे से छोटी से लेके बड़ी से बड़ी जानकारी की, each and every information related to the बिटसेट exam. तो लेट सी वाट आल इस देर इन बिटसेट exam. तो देखते हैं, आईए बिटसेट exam में क्या-क्या होता है, कैसे exam होता है, क्या-क्या चीज़े उसके अंदर होती है, किस तरीके से क्या उसका पैटर्न है, क्या हमें उसमें करना चाहिए, क्या हमें उसमें नहीं करना चाहिए, किस subject में कौन से topics important है, कौन से topics come important है, लास्ट के दस सालों में किस तरीके से questions पूछे गए हैं वो हम लोग सारी सारी बातें इसमें करेंगे और Bits Head के अंदर एक secret चीज भी होती है उस secret के बारे में भी इस वीडियो में आप से discuss किया जाएगा और हम ये भी discuss करेंगे कि किस campus की Bits के कितनी कितनी cut-offs रही हैं लास्ट के कुछ years में जिससे कि आपको एक अंताजा मिल जाए कि हम कितने marks लाके किस college campus के और अपने we can see through that admission into that particular campus Now let us see what's in Bits Head आप अपने अगर screen पर देखेंगे कि हम लोग Bits Head को decode करने की बात करें आपके सामने इस वीडियो में रखेंगे विदेम अदर classes की तरफ से, VMC की तरफ से तो सबसे पहली चीज़ कि 2018 में Government of India ने Bits को Institute of Emirates का जो है status दे दिया इसका मतलब यह जो है it is comparable to all the old IITs यानि कुछ नए IITs भी से नीचे हैं दूसरी बात हम करते हैं कि जो Bits Head का exam है Bits के जो main campus है वो Plani में है उसके इलावा इसके जो campuses हैं that are in Goa, Hyderabad and Dubai जो Bits Head exam है that covers the three campuses that is Plani, Goa and Hyderabad इन तीन campuses को जो है Bits Head का exam जो है वो cover करता है now let us see the basic information about Bits Head Bits Head के जो basic information है वो कहती है कि Bits Head के बारे में सारी जानकारी आपके सामने screen के ऊपर है approximate three lakh candidates appear for Bits Head which means the competition is not too high as it was in J.E.Mains जैसा J.E.Mains में competition है उतना competition नहीं है तीन लाग बच्चे exam को भरते हैं 10th में तक आपके पास जो है इस बार admit cards आ जाएंगे आपका जो exam का session है वो 26 में तक है उसके बाद आपके पास जो है result का date है counseling की date है इसमें जो एक important question जो लोगों के दिमाग में रहता है कि eligibility क्या है तो Bits Head की eligibility जो है वो थोड़ी सी different है Bits Head की eligibility कहती है कि आपके 75% marks होने चाहिए PCM में 75% marks होने चाहिए PCM में और 60% होने चाहिए individually यानि individual subjects में तो 60% होने चाहिए individual subjects में और 75% होने चाहिए PCM में this is the eligibility for Bits Head यानि Bits में admission लेने के लिए आपके लिए in marks का criterion ज़रूरी है आईए अब हम लोग paper pattern की बात करते हैं paper का pattern जो है बाकी की exam से शायद थोड़ा सा different है physics में 40 questions है chemistry में 40 questions है mathematics में 45 questions है in case अगर आप भी pharma के लिए जा रहे हैं भी tech के लिए नहीं जा रहे हैं तो वो biology के 45 questions हो जाएंगे जो है English proficiency के 15 questions है और logical reasoning के 10 questions है ये add होके 150 questions बनाते हैं 3 hours में 150 questions बनाते हैं यहाँ पर एक question है क्या जो यह pattern दिख रहा है साड़े 300 questions 150 questions का यही questions होते हैं इसके बारे में वीडियो में आगे discuss करेंगे कि शायद question इससे जादा भी हो सकते हैं तो कैसे हो सकते हैं जादा उस पर हम आते हैं अभी वीडियो में आगे और एक जो सबसे important चीज यहाँ पर है वो यह है कि अभी तक हम लोग जो basically जन एक्जाम को cater करते हैं हमारे mindset में यह चीज होती है कि जो negative marking है marking scheme जो है वो plus 4 minus 1 है मानलब 25% marks आप lose करते हैं अगर आपका question है गलत होता है बट bit set में ऐसा नहीं है bit set में marking scheme है plus 3 minus 1 यानि 33% marks of loss करते हैं अगर आपका question गलत होता है तो यहाँ पर आप भूट ध्यान रखे कि जब आप guess work work कर रहे हैं तो उस समय पर आप बहुत सादा यहाँ पर उसको यूज ना करें क्योंकि यहाँ पर जो damages है वो हाई है यहाँ पर damages जो है वो 33% के हैं not की 25% के हो ठीक है तो यह बात हो गई हमारी paper के pattern को लेके राइट तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके का paper pattern है थोड़ा सा different है इंग्लिश और mental amplitude की बात हम कर रहे हैं जिसे हम कहते हैं उसकी हम बात कर रहे हैं अब हम लोग बात कर रहे हैं कि cut-offs अलग-लग campuses की कैसी रही है पिछले सालों में तो अगर हम लोग planning campus की बात करते हैं तो planning campus में अगर आप computer science का देखिए तो cut-off काफी हाई रही है बाकी अगर entry level पे देखते हैं तो cut-off थोड़ी सी low भी है तो यह last की कई सालों की जो है cut-offs है हम आपको इसका link जो है वो आप comment section में छोड़ देंगे तो आप जिससे की इसको बाद में वी रेफर कर सकते हैं वैसे बिट्स की website पर भी available होना चाहिए गोवा campus को अगर आप देखते हैं तो computer science engineer हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर obviously planning campus से थोड़ी से नीच यह cut-off जाएगी क्योंकि planning campus bits का जो है वो main campus है और बाकी courses की cut-offs पी यहाँ पर लिखी गई है जो cut-offs अगर आप देखेंगे पहले तीन साल में नहीं लिखे गए वो ब्रांच नहीं खुली थी इसी साल हदरबाद में अगर हम लोग देखते हैं तो फिर से अगर आप देखे तो computer science की cut-off जो होगी वो हाई होगी जो की normal trend है समय cut-off को हाई करने का तो अगर हम लोग एक इसका जिस्ट देखें अगर हम पूरा तो हम जिस्ट किस तरीके से देख सकते हैं कि तीनू campuses में अगर हम मि यह कहें कि अगर हमें bits के अंदर computer science engineering लेनी है तो हमारा score जो होना चाहिए वो 370 से 380 के बीच में होना चाहिए तो 370 से 380 का score लाने के लिए obviously paper का attempt जो होना चाहिए वो थोड़ा सा जाधा होना चाहिए जिससे कि हमारा score final जो बन जाए वो 370 से 380 के बीच में बन जाए अब ह कैसे हमें पढ़ाई करनी चाहिए कैसे हमें questions को attempt करना चाहिए कैसे हम इस bits के secret को जो है unlock कर सकते हैं तो आएए देखते हैं कि हम क्या क्या कर सकते हैं मैंने जैसे इसमें आप पुड़ा कुछ questions डाले हैं इनी questions को मैं answer कर रहा हूँ कि हम कैसे इस exam को conquer करते हैं और bits के exam का secret क्य है तो देखे सबसे इप्रटन चीज जो है एक्जाम की वह है कि हमें यहां पे लेवल ऑफ इग्जाम कैसा है लेवल अब बात करते हैं तो अगर हम देखें तो हम कहेंगे कि board को अगर मैं सबसे easy रखता हूँ तो board के बाद bit set आएगा, bit set के बाद J mains आएगा, J mains के बाद J advance आएगा, तो ये exam जो है आप कह सकते हो कि मैं कहना चाहरा हूँ कि exam जो है, वो J mains से easier है, अच्छा अब किस logic से मैं कह रहा हूँ कि exam J mains से easier है, मैं इस logic से कह रहा हूँ कि exam J mains से easier है, in easier किस terms में है, easier in the difficulty of questions, right, not easier in terms of exam, no, in terms of exam it's not easier, I am saying कि जो difficulty of questions पूछी जाती है, उसकी बात कर रहे हैं, तो सबसे easy question अगर board में पूछे जाते हैं, तो उससे थोड़े difficult bit set में पूछे जाते हैं, उससे थोड़े difficult J mains में पूछे जाते हैं, और सबसे difficult J advance में पूछे जाते हैं, मैं इस तरीके से difficulty की बात कह रहा हूँ, अब हम लोग कैसे इसको decide कर रहे हैं, कि देखी J mains में 3 hours में आपको 90 questions करने होते हैं, और bit set में आपको क्या करना है, कि 3 hours में आपको 150 question करने हैं, या 150 से भी जादा करने हैं, तो यानि आपका जो यहाँ पर bit set में जो game है, वो speed versus accuracy का है, कि यहाँ पे आपकी speed versus accuracy जो होनी चाहिए, वो high होनी चाहिए, क्योगि अगर आपकी speed versus accuracy high होगी, तो आप अराम से यहाँ पर score कर सकते हैं और secret को भी unlock कर सकते हैं बट अगर आपकी speed यहाँ पर कम है questions easy हैं तो आपका score गिर जाएगा और आपको benefit नहीं होगा तो इसलिए आपको speed versus accuracy पर बहुत बहुत ध्यान रखना है दूसरी बात जो है कि जब हम exam देने जाते हैं bit set का जब हम exam देने जाएंगे तो शुरू के 3-4 minute-5 minute लगा के हम लोग instructions को ध्यान से पढ़ लें instruction को ध्यान से पढ़ने से क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि वो जो system है जो computer है जिसके उपर ये software है जिसके उपर आप exam दे रहे हैं उसके अंदर गलती से अगर आपका end button दब जाता है lock button दब जाता है यानि paper आपका end हो गया तो फिर उसके बाद कुछ नहीं हो सकता तो कई बार ऐसा भी हुआ है कि मतलब कुछ exams में कि double click करने से system lock हो जाता है तो please ध्यान दीजेगा कि क्या instructions क्या कहते हैं कि किस तरीके से screen पर navigate करना है अगले question पर कैसे जाना है पिछले question पर कैसे जाना है section को कैसे navigate करना है तो यह सारी चीजें जो हैं please ध्यान से पढ़ लीजेगा अगर आपको कहीं पर कोई confusion लगता है तो वहाँ पर जो inviator support staff जो होता है उसको बुरा के पूछ लीजे कि किस तरीके से वो navigation system काम करेगा आप questions sections की बीच में कैसे navigate कर सकते हैं कैसे काम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं क्या limitations है उस चीज को जरूर आप मैं कहूंगा फिर से कहूंगा कि 2-4-5 मिनिट लगा के जरूर देख लीजे उसके बाद फिर आप question paper को attempt करिए क्योंकि आपको कितना भी अच्छा paper आता हो कितनी वे अच्छी आपके preparation हो अगर आप से ऐसी गलती हो जाती है तो उसके बाद फिर कुछ नहीं हो सकता है ठीक है अब हम लोग जो analysis पे आने से पहले और बात करते हैं कि एक तो मैं यहापे कहूंगा कि NCRT की किताबे पढ़न बहुत जरूरी है खासतोर से chemistry then followed by physics मंदब chemistry तो Bible है उसके बाद physics की NCRT की बुक्स जरूरू पढ़िये उससे आपको काफी insight मिलेगी questions करने की उसके बाद जो एक्तिमाग में आता है कि English के questions English के questions के लिए कोई खास तैयारी करने की जरूरत नहीं है आप सब लोग काफी अच् के paper देख सकते हैं NTSC के कोई भी book लेके कुछ 150 questions वैसे कर सकते हैं तो आपको थोड़ा सा क्या हो जाएगा idea हो जाएगा कि किस तरीके से जो है logical reasoning के question आते हैं क्योंकि 25 questions obviously आपके score को telly को जो है add करेंगे और telly को बढ़ाएंगे आपके marks को score करने में आपकी help करेंगे तो चलते हैं आगे कि books का कैसे हमारे जो books से पहले कि किस तरीके से topic wise subject wise क्या important है क्या पूछा गया है पिछले 10 सालों में क्या trend रहा है bitset का ठीके तो ये शायद आपको normally ना भी देखने हो कहीं पे मिले जो हम आपको विद्यवंदर के इस वीडियो में दिखा रहे हैं तो य ये जो है memory based paper पर based है देखे पहले में आपको बता दूँ ये memory based papers है क्योंकि bitset के paper कोई physical form में बाहर available नहीं होते है memory based papers है पिछले 10 साल के papers के बीच पे हमने ये analysis की है मैं खुद भी physics का teacher हूँ तो मैं सबसे पहले physics से ही start करता हूँ कि physics की हमने analysis की है पिछले 10 साल की और उसमे अगर हम देखें ही सबसे important क्या है तो सबसे important जो हमने paper को analyze करके देखा वो यही है कि 12th का syllabus जो है 50 से 55% आ रहा है 11th का syllabus जो है remaining आ रहा है तो 12th का syllabus जो इतना अच्छा आ रहा है physics के अंदर हम लोग खासोर से बात करते हैं कि जो है आपके 20 questions से लेके 22 questions तक जो है on an average 12th के questions से बन जा रहे हैं अब topics कौन से सबसे important है सबसे important topic 12th की अगर हम बात करते हैं तो modern physics जो है वो सबसे important है modern physics में से सबसे जादा questions आए है modern physics के बाद अगर हम बात करते हैं तो electricity से electrostatics से सबसे जादा question आए है Electrostatics के बाद जो है EMI, AC, EMI, AC से काफी questions आए हैं, तो Modern Physics, EMI, AC, Electrostatics, then Optics, ठीक है, तो ये चार जो हैं, मतलब obviously 80% of physics को इसने cover कर लिया, ये सारे questions आए हैं, इसके बाद अगर हम 11th class में चले जाते हैं, तो Heat and Thermodynamics जो है, वो बहुत-बहुत important है, इससे maximum questions जो 11th class में अगर पूछे गए हैं, तो Heat and Thermodynamics से पूछे गए हैं, और यहाँ पर देखे, degree of difficulty of questions बहुत जादा नहीं हैं, तो आप clearly कह सकते हैं, कि अगर आप इससे heat की बाती करते हैं, आगर आप kinetic theory of gases से लेके, heat transfer तक सारे topics को ध्यान से पढ़ लेते हैं, उनके formulae, उनकी theory, जो है standard cases, जो हैं, उनको आप पढ़ लेते हैं, तो आप से आराम से यह सारे questions हो जाएंगे, तो अगर आप इसको देखे, तो that is a very very good chance, कि हम क्या कह रहे हैं, physics में अगर हम बात करें, तो हम कह रहे हैं कि 12 वाला syllabus ले लो, और 11 से heat and thermodynamics ले लो, तो आपके करीब 40 में से 25 questions जो हैं, वो approximately ठीक होने के chances हो जाते हैं, ठीक है, तो 24 to 25 questions इसी की बीच में range जो है, आ रहे हैं सारे topics को लेके, अच्छा, अब हमारे पास अगर और टाइम हैं, तो अब हम और क्या 11 से पढ़ सकते हैं, तो देखिए हर exam में जो सबसे important, बतलब important नहीं, हर exam में एक ऐसा topic है, जो हमेशा आता है, इसलिए में इसको important कहता हूँ, कि unit dimension and measurement हर exam में question, एक से दो question पूछे जाते हैं, और एक जो बड़ी different चीज, जो bit set के exam में जो बाखी किसी exam में नहीं, ये kinematics से 2 से 3 question पूछे जा रहे हैं, तो यानि motion in 1D और motion in 2D से जो है 1 से 2 question पूछे जा रहे हैं, तो जो आपको help करेंगे, तो 11 के में से heat and thermodynamics paramount है, उसके बाद आप जो है unit dimension से question आएगा, जिसके में बहुत ज़्यादा मुझे लगता नहीं पढ़ने की ज़रूत है, kinematics में भी बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूत नहीं होती, क्योंकि वो more or less presence of mind पर ज़्यादा बेस होता है, जब एक बार आप पूरी physics पढ़ लेते हैं, और जो है वहाँ पे अगर आपको और समय अगर मिल जाता है, तो आप laws of motion और work power energy को देख सकते हैं, ठीक है अगर आप पे और समय में है, तो आप उसको देख सकते हैं, rotation, impulse, momentum, इन topics से जो है बहुत जादा कभी नहीं पूछा गया है तो ये bit set का जो है favorite topics में से नहीं है, अगर और उसक में आगर आपको देखने हैं, तो आप यसे analysis sheet आपके पास है, इसका link आपको comment section में भी मिलेगा, और practice करिए questions को, और mastery करने की कोशिश करिए, तो solids and fluids भी ऐसा chapter है 11th class का, जहाँ पर आप और दिहान दे सकते हैं, ठीक है, तो ये बात रही हमारी physics की, अगर हम बात करते हैं, फिर से एक बार crux revise कर लेते हैं, 12th के topics plus heat and thermodynamics is the major chunk of the paper, then you can go for kinematics, laws of motion, solid and fluids, ordinary dimension का question जो है 100% आएगा ही, ठीक है, अब हम लोग आजाते हैं, नेक्स सब्जेक्ट पे chemistry में, chemistry में बहुत सारे topics हैं, तो शायद आपको बहुत clearly यहाँ पर नहीं दीख रहा होगा, तो general organic chemistry को हमें सबसे ज़्यादा importance देनी है, general organic chemistry के बाद, mole concept, stoichiometry जो होती है, उससे सबसे ज़्यादा number of questions आए हैं, तो उसको हमें ध्यान देना है, बहुत easy topic, environmental chemistry, इससे जो है 2-3 question आ जा रहे हैं, तो इस पर हमें ध्यान देना है, उसके लावा transition elements, chemical bonding, aldehyde and ketones, यह जो है major topics हैं, जिससे chemistry में questions पूछे गए हैं, तो जैसे मैंने कहा, starting में भी video के कि NCRT chemistry के लिए Bible है, तो आपको पढ़नी हैं, उसी से revision करना है, फिर से एक बार topics के नाम ले लेते हैं, chemistry में कौन कौन से topics सबसे ज़्यादा focus करना है, general organic chemistry, mole concept, stratishometry, then chemical bonding, transition elements and environmental chemistry and qualitative analysis, right, तो यह जो chapters हैं, यह सबसे ज़्यादा questions लेके chemistry में आपके सामने आ रहे हैं, अब आजाते हैं mathematics पर, math में जैसे अगर आप देखेंगे, जैई means को देखेंगे, तो वहाँ पर conic section, coordinate geometry का importance बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर trigonometry से सबसे ज़्यादा question पूछे गए हैं, trigonometry से सबसे ज़्यादा question पूछे गए हैं, तो 12th class से जो है, जो सबसे ज़्यादा questions आए हैं, वो limit continuity and differentiability से आए हैं, limit continuity and differentiability के बाद question जो है, application of derivatives से आए हैं, application of derivatives के बाद अगर question देखेंगे, तो integral calculus से आए हैं, तो इस तरीके से questions हैं, और एक दो जो topics आप देख सकते हैं, statistics and probability, एक topics आप ले सकते हैं यहाँ पे, revision करने के लिए जो आपके लिए easy होगा, और एक आप देख सकते हैं, permutation and combination, तो यह सारे topics हैं, जिसमें आप revision लगा सकते हैं, और मेरे को जैसा मैं कह सकता हूँ कि, calculus खास्तोर से, statistics यह सब आप 12th class में ही पढ़े हुए हैं, तो आपको यहाँ पे revise करने की बहुत ज़्यादा जरूवत नहीं होगी, फिर भी questions करने हैं, तो करने हर देन एक paper करना है, तो questions करने के लिए जरूवत है, बट revision उन topics का करना है, जो अभी आपसे थोड़े से fade off हो गए हैं, जो 11th class के topics हैं, उन पर दिहान दीजिए, और यह जो analysis है, 10 साल की, इसको आप download करके, इसमें देखिए कि कौन से topics आपके strong हैं, जहाँ पे आप score कर सकते हैं, कहाँ पे आपको revision की जरूवत है, जो trend analysis कैसी कहत है कि कौन सा topic आने की probability जादा है, कौन सा topic की आने की probability relatively कम है, तो यह रही topic wise analysis, maths, physics और chemistry की, अब अगर हम बात करते हैं कि क्या references हमें use करने चाहिए, देखिए references में मेरा मतलब यह है, मैं एक कहना चाहता हूँ कि अब से लेके जब तक आपका bit set का session ना हो, अगर आप typically bit set के लि कुछ कोशिश करिए, क्योंकि यहाँ पर speed का पूरा game है, 150 questions की बात हम कर रहे हैं 3 hours में, तो एक तो यह bit set की guide आती है, जो pen and paper वाला अगर आप preparation कर रहे हैं, मतलब अगर आप घर पे बैठके ऐसे इक book से पढ़ना चाहते हैं, तो यह ले लिजे, वरना विद्या मंदर classes की भ पर होती है, जैसा bit set का platform है, इसके अंदर भी mock tests है, तो आप इस cd को भी ले सकते हैं, यह cd available है online, तो online platform से आप इस cd को procure कर सकते हैं, तो इसमें आपको test जो है online मिल जाएंगे वैसे ही जैसा bit set के अंदर test आते हैं, तो मेरा reference यही है, इसके लावा मैंने आपको बताए दिय है कि English के लिए आपको किसी book की जरुवत नहीं है बहुत जादा और logical reasoning के लिए आप किसी भी NTSC type की किताब को refer कर सकते हैं, ठीक है, और chemistry के लिए खास तोर से NCRT और physics के लिए भी NCRT bit set के exam के लिए, अब हम लोग आ जाते हैं इस section पर जिसके हमने बात की थी कि secret क्या है bit set का bonus कहां से आता है, bit set का exam ये कहता है, जो कोई और exam नहीं कहता, कि अगर आप 150 questions तीन गंटे से पहले कर लेते हैं, तो आप bonus section को unlock कर सकते हैं और bonus section के अंदर 12 questions होते हैं, और ये 12 questions numerical type बहुत जादा नहीं होते हैं, तो ये आपके लिए एकदम जो है bonus हो जाता है, क्योंकि denominator सेम denominator जो है, वो 450 ही है, और ये 12 marks जो हैं आपके add हो जा रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा जो है आपके लिए एक bonus मिल जाता है, plus point मिल जाता है, इससे बहुत benefit हो जाएगा, तो अब पहली बात आप कैसे करें इसको कब करें, कब ना करें हैं, तो ये ऐसी चीज़ें जब भी होती है, तो ये अपने साथ risk लेके आती है, तो हमारी advice ये है, कि अगर आप जो है, 140 से 145 question, अगर 2 गंटे 40 मिनट से 2 गंटे 45 मिनट के बीच में कर लेते हैं, if you can attempt, if you can do 140 to 145 questions in a time span of 2 hour 40 minutes to 2 hour 45 minutes, then obviously you can unlock this section, तो उस समय पर क्या होगा, कि आपको सरफ 5 या 8 questions के अंदर fluke work, guess work का का क करना होगा, मैं ये कहता हूँ कि कभी भी ये गलती मत करिएगा, कि आप से 120-130 question हुए, 125 question हुए, और आप 25 question में fluke work करके, और इस section को open करने की कोशिश करने, नहीं, बिल्कुल भी ऐसे मत करिएगा, क्योंकि अगर आप ये करते हैं, तो यहाँ आप आप जानते हैं कि damage जो है वो 33% का है, तो अगर आपने ऐसा कर दिया, तो आपका बहुत ज़्यादा damage हो जाएगा, तो 140 questions प्लस अगर आप कर ले रहे हैं, तो आप जरूर इस chance को लेके देख लीजिए, 140-45 questions को, otherwise इस chance को लेके बिल्कुल मत देखिए, दूसरी बहुत important चीज कि एक बार आप paper end कर दे कर देते हैं, paper को lock कर देते हैं, paper को end कर देते हैं, paper को lock कर देते हैं, और आप इस bonus section में चले जाते हैं, तो आप बापस paper में नहीं जा सकते, there is no methodology कि आप बापस उस paper में जा सकते, तो इसलिए जब आप paper को lock कर रहे हैं, end कर रहे हैं, तो ध्यान रखिए कि आपने आपको 100% convince कर लिया है इस बात के लिए कि अब आप वापस वेपर को नहीं देखेंगे आप बोनुस सेक्शन के अंदर जा रहे हैं उन 12 को अटैंप्ट कर रहे हैं जिनसे आपके मार्क्स जो हैं बूस्ट कर जाएंगे और आपको जो है जो आपकी मंचाही ब्रांच है कंप्यूटर साइ बहुत सारे बच्चे अलग अलग तरीके के माइंड से इंजिनरिंग के प्रपरेशन करते हैं और उनका जो ड्रीम होता है वो उसको प्रक्यूर करते हैं ठीक है तो हमें ऐसा कुछ नहीं कह रहे हैं कि आप बिट सेट में आपको कंप्यूटर साइंस ही लेनी है आपको जो हमारे main points थे जिसको हमने discuss किया सारी eligibility आपको बताई, बिट सेट के बारे में आपको जानकारी दी कैसा exam होता है, कैसा exam pattern होता है, कि किताबों से पढ़ना चाहिए, काौन से topics को पढ़ना चाहिए, काौन से topics को नहीं पढ़ना चाहिए, bonus section आपको ऑंलॉक कर सकते हैं और bonus section कब आपको unlock करना है और कब आपको unlock नहीं करना है marking scheme कैसी है और इसके जो links हैं वो भी आपको comment section में हम दे रहे हैं तो इसका मतलब हमने आपको पूरी तरीके से bit set को decode कर दिया है उसकी एक एक चीज निकाल के आपके सामने रखी है चोटे से वीडियो में और इसी के साथ मैं पूरी विद्यमंदर family की तरफ से आपको best of luck कहता हूँ आपके exam के लिए we wish you a very very good luck for your upcoming exam and अगर आपके पास कोई भी query इसके बाद होती है तो आप हमें comment section में दे सकते हैं हम उसको answer करेंगे और अगर आप उसके बारे में किसी इस exam के लावा और भी किसी exam के बारे में जानना चाहते हैं वो भी comment section में लिख सकते हैं और जो है हम उसको आपको answer करने की पूरा प्रयास करेंगे कि हम उसको as soon as possible आपको answer कर सकें एक बार फिर मैं पूरी विद्यमंदर फैमिली की तरफ से आपको जो है आपके exam के लिए all the best कहता हूँ और फिर से कहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल like और subscribe नहीं किया है तो उसको like करिए subscribe करिए और bell icon को press करिए जिससी कि आपके पास notification आते रहें thank you so much